जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। उम्मीद करते हैं कि आपकी SSC GD की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। SSC GD की तैयारी में ही हम आपके लिए लेकर आ गए हैं SSC GD के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और ये सभी क्वेश्चन आपके लिए आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपका कोई भी डाउट यहाँ पर नहीं रहेगा। और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यहाँ पर SSC GD के अंदर बार बार रिपीट होते हैं, ये आप भी जानते हैं, तो इसीलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा अगर आप SSC GD का एग्जाम देने वाले हैं। और आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक चीज़ और बता देते हैं, अगर आप इसका PDF लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप इजीली इसका PDF भी ले सकते हैं। बाकी आपको वीडियो में पूरे क्वेश्चन यहाँ पर करा दिए जाएंगे, आप पूरा वीडियो देख लीजिए, चाहे आप PDF ले लीजिए। PDF का यहाँ पर मूल्य बिल्कुल नाममात्र का मूल्य रखा गया है और एक नाममात्र के मूल्य में आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पर। तो देखिए, पहला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया कि अल्फा कण किसके द्विआवेशित यानी कि डबली चार्ज्ड आयन होते हैं, तो ये होते हैं हीलियम के। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया था कि वर्ष 2011-12 में की गई गणनाओं के अनुसार ग्रामीण भारत के व्यक्तियों के लिए गरीबी रेखा में प्रति माह आय कितनी तय की गई थी, तो ये की गई थी 816 रुपये। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सहकारी समितियों कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के संवर्धन से संबंधित है, तो ये है 43 बी। फकीर चंद कोहली को किसके रूप में जाना जाता है? भारतीय सॉफ्टवेयर IT उद्योग के जनक के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा टोडरमल किस मुगल सम्राट के शासनकाल के दौरान राजस्व मंत्री थे? तो ये थे अकबर के शासनकाल के दौरान। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया कि मराठों और अफगानिस्तान के शासक अहमद शाह दुर्रानी के बीच पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी, यानी कि किस वर्ष हुई थी, तो ये हुई थी 1761 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सा वह साधारण उपकरण है जिसका उपयोग विद्युत परिपथ को विनियोजित करने, वियोजित करने या इसे पूर्ण करने के लिए किया जाता है, तो ये है स्विच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या पूछा गया कि पानी के एक अणु में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के द्रव्यमानों का अनुपात कितना होता है, तो ये होता है एक अनुपात आठ। किसको विटीकल्चर के रूप में जाना जाता है? विटीकल्चर देखिए एनटीपीसी में भी काफ़ी बार पूछा गया और रेलवे ग्रुप डी में भी काफ़ी बार पूछा गया, एसएससी एमटीएस में भी ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया, तो ये अंगूर की खेती के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर संवाद कौमुदी, ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जाता है। तो संवाद कौमुदी नामक अखबार की स्थापना किसने की, तो ये की थी राजा राममोहन राय ने। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के चरण टू की शुरुआत किस वर्ष से हुई, तो ये हुई 2020-21 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीम केरल ब्लास्टर्स किस खेल से संबंधित है, तो ये फुटबॉल से संबंधित है। अगला है यहाँ पर 26 जनवरी 2019 को भारतीय संविधान ने अपने अस्तित्व के यहाँ पर 69 इयर्स कंप्लीट किए हैं, तो इन वर्षों में इनमें 12 जनवरी 2019 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार कितनी बार संशोधन किए गए हैं, तो 103 बार संशोधन किए गए हैं 12 जनवरी 2019 तक।
सरयू नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो ये शारदा नदी की सहायक नदी है। क्या सारग्राही कला के उच्च स्तर को दर्शाता है जिसमें सातवीं और आठवीं शताब्दी में चालुक्य वंश के अधीन उत्तरी और दक्षिणी भारत की वास्तुकलाओं का सुमेलित मिश्रण हुआ है? तो ये है यहाँ पर आपका पट्टदकल। कौन सा जिला मिजो लोगों का परंपरागत बांस नृत्य है? तो ये है चेराव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया कि कौन से अपने ययाति और तुगलक नामक नाटकों के लिए प्रसिद्ध है? तो यह है गिरीश कर्नाड। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया किस संस्थान ने नवंबर 2020 में टीम हेलो नामक पहल शुरू की थी? तो ये की थी संयुक्त राष्ट्र ने। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए पूछा गया आपसे कि भारत के पंजाब से निकलने वाली पाँच नदियाँ पाकिस्तान में मिथनकोट में किस नदी में मिल जाती हैं? तो ये मिल जाती हैं सिंधु नदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 1708 ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह जी की मृत्यु के बाद खालसा ने किसके नेतृत्व में मुगल साम्राज्य के खिलाफ विद्रोह किया? तो ये बंदा बहादुर के नेतृत्व में किया। अगला यहाँ पर देखिए अगली शिफ्ट का पहला क्वेश्चन कि त्वेसा मलिक किस खेल के एक भारतीय खिलाड़ी हैं? तो ये है गोल्फ के। नेक्स्ट क्वेश्चन, ला लीगा खिताब किससे संबंधित है? तो ये फुटबॉल से संबंधित है। उत्तर प्रदेश की कैबिनेट ने कहा कि एक प्राणी उद्यान का नाम स्वतंत्रता सेनानी और क्रांतिकारी अशफाक उल्ला खान के नाम पर रखने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो ये गोरखपुर ने। कौन सा जंतु अपनी त्वचा द्वारा श्वसन करता है? तो वो करता है मेंढक। यहाँ पर होजेनक्कल जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो यह है तमिलनाडु में। अठारह सौ सत्तावन तक कौन सा किला भारत के मुगल सम्राटों का लगभग 200 वर्षों तक निवास स्थान रह चुका था? तो ये रह चुका था लाल किला। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारत सरकार द्वारा पेंशन भोगियों के लिए शुरू की गई एक बायोमेट्रिक सक्षम डिजिटल सेवा कौन सी है? तो ये है जीवन प्रमाण। सर्वाधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सी है? तो ये है पोटेशियम। नेक्स्ट है यहाँ पर भारत सरकार ने किस वर्ष में आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना यानी कि A B P M J A Y को मंजूरी दी? तो ये 2018 में दी। अगला है यहाँ पर भारतीय जीवन बीमा निगम अधिनियम संसद द्वारा किस वर्ष में पारित किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि किस राज्य में भोरम देव मंदिर स्थित है जहां प्रत्येक वर्ष मार्च के अंतिम सप्ताह में भोरम देव महोत्सव मनाया जाता है? तो ये है छत्तीसगढ़ में। कौन सी अधातु बहुपरमाण्विक यानी कि पॉलीएटॉमिक है? तो यह है सल्फर। नेक्स्ट क्वेश्चन 1865 में किसे बॉम्बे का पहला नगर आयुक्त नियुक्त किया गया था? ये किया गया था आर्थर क्रॉफर्ड को। अगला है किसी वस्तु के त्वरण को तब क्या कहा जाता है जब वह वस्तु एक सीधी रेखा में गति करती है और समय के नियमित अंतराल में उसका वेग बढ़ता या घटता रहता है? तो ये है एक समान। नेक्स्ट है यहाँ पर भारतीय संविधान के चौवालीसवें संशोधन अधिनियम 1978 के तहत कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? तो ये है संपत्ति का अधिकार। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कौन सा यहाँ पर ज्ञात्रक या क्षत्रिक क्षत्रिय वंश के प्रमुख थे? तो वो थे वर्धमान महावीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर किसी विशेष वर्ष के दौरान देश के अंतर्गत उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को और क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है सकल घरेलू उत्पाद। कोर्ट्स ऑफ इंडिया यानी कि पास्ट टू प्रेजेंट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है रंजन गोगोई। नेक्स्ट यहाँ पर शिफ्ट में देखिए क्या क्वेश्चन पूछा गया कि कौन से कवि, फारसी, अरबी और तुर्की के साथ ही साथ संस्कृत, हिंदी और राजस्थानी भाषा के प्रख्यात विद्वान थे? तो ये थे Abdul Rahim Khan Khana. Chevalier of the Orders Arts et des Lettres सम्मान से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय अभिनेता कौन है? तो वो हैं शिवाजी गणेशन। बाल गंगाधर तिलक द्वारा संपादित कौन सा समाचार पत्र ब्रिटिश शासन के सबसे कटु आलोचकों में से एक था? तो ये था केसरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, किस भारतीय क्रिकेटर ने 2002 ईस्वी में एंटीगुआ में वेस्टइंडीज के विरुद्ध अपने चोटिल जबड़े पर बंधी पट्टी बांधकर 14 ओवर तक बॉलिंग की? तो ये थे अनिल कुंबले। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ओडिशा में गणपति साम्राज्य की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 1435 ईस्वी में। किस टाइगर रिजर्व को 2021 में संरक्षण सुनिश्चित बाघ मानक का दर्जा प्रदान किया गया था? तो ये मुद्दुमलाई टाइगर रिजर्व को किया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर, कौन सा तलवार नृत्य कुमाऊनी जनजाति की युद्ध कला परंपरा को चित्रित करता है? तो ये छोलिया नृत्य, ठीक है, ये छोलिया नृत्य है जो कि उत्तराखंड के हमारे कुमाऊं क्षेत्र में किया जाता है। हड़प्पा स्थल पर कहाँ पर हल रेखाओं के निशान खोजे गए थे? तो ये खोजे गए थे कालीबंगा पर। अगला है यहाँ पर देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की सैफ यानी कि यहाँ पर महिला चैंपियनशिप 2019 कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये नेपाल में आयोजित की गई थी। मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में भारतीय संविधान के मसौदे को तैयार करने के लिए किस वर्ष एक समिति का गठन किया गया था? तो 1928 ईस्वी में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य के राज्यपाल को राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मुहर सहित अधिपत्र द्वारा नियुक्त किया जा सकता है? तो अनुच्छेद नंबर 155 के द्वारा। रॉबर्ट हुक ने सोलह ईस्वी में माइक्रोस्कोप के किसका निरीक्षण करते हुए कोशिका की खोज की थी? तो कॉर्क के टुकड़ों का। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किस वर्ष में हुआ था? तो 1925 ईस्वी में। कौन सा भारत में बैंकों द्वारा अपने ग्राहकों को प्रदान की जाने वाली सेवा नहीं है? तो यूआरएल। अगला है यहाँ पर देखिएगा कि किसी जीव के आधार युग्म अनुक्रम में परिवर्तन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है उत्परिवर्तन। अरुणाचल प्रदेश राज्य की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो यह है कंगतो। नेक्स्ट है यहाँ पर हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो यह है सुवर्ण रेखा पर। नेक्स्ट है यहाँ पर चक्रवात अम्फान भारत में कब आया था? तो यह आया था मई 2020 में। नेक्स्ट यहाँ पर पिता की संपत्ति में पुत्रियों को समान अधिकार देने के लिए हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 को किस वर्ष संशोधित किया गया था? तो ये किया गया था 2005 में। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा कि योकोहामा जापान का जो बंदरगाह है वो कौन से महासागर में स्थित है? तो ये है प्रशांत महासागर में। मिड एयर रिफ्यूलिंग हवा में ईंधन भराई के बिना एक बार में ब्रह्मोस से लेस सुखोई तीस की रेंज कितने किलोमीटर है? तो यह है 1500 किलोमीटर की। रानी की वाव या क्रीनस स्टेपवेल किस नदी के तट पर स्थित एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है? तो यह है सरस्वती। नेक्स्ट यहाँ पर चंदेला राजवंश के राजा ने कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण करवाया था, तो ये कौन से थे? थंगदेव ने। नेक्स्ट है यहाँ पर कि आपतित किरण आपतन बिंदु पर लंब किरण और परावर्तित किरण सभी कहाँ पर अवस्थित होती हैं? तो ये समान समतल में अवस्थित होती हैं।
दिल्ली सल्तनत के दौरान किस प्रकार का एक कर जो था वो एकत्र किया जाता तो खराज कर। अगला है यहाँ पर भारतीय संविधान सभा के चुनाव किस वर्ष शुरू हुए थे? तो ये हुए थे जुलाई 1946 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ग्रेट बैरियर रीफ जो कि यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल भी है, किस देश से संबंधित है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारत के संविधान के तहत कौन सा अनुच्छेद कहता है कि राष्ट्रपति के पास किसी दोषी व्यक्ति की सज़ा को कम करने या उसे माफ़ी देने की शक्ति होगी? तो ये हमारा अनुच्छेद नंबर बहत्तर कहता है। कौन सा रसायन भारत में पहली बार स्थानीय रूप से निर्मित किया गया था और अक्टूबर 2020 में Gujarat state fertilizers and chemicals India limited द्वारा लॉन्च किया गया था? तो ये बोरोनेटेड कैल्शियम नाइट्रेट जो है यहाँ पर इसके द्वारा ये बनाया गया था। नेक्स्ट है यहाँ पर सर्प नौका दौड़, स्नेक बोट रेस किस त्यौहार की एक अनूठी विशेषता है? तो ये है ओणम की। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि विद्युत सेल के प्रतीक में छोटी मोटी और छोटी रेखा किसको निरूपित करती है? तो ये निरूपित करती है ऋणात्मक टर्मिनल को। नेक्स्ट है यहाँ पर डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो ये कोलकाता से संबंधित है। नेक्स्ट है यहाँ पर अल्ट्रासोनिक तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? यहाँ पर देखिए डूरंड खेल जो है किस खेल से संबंधित है, डूरंड कप। तो यहाँ पर कोलकाता से नहीं, इसका आंसर ये नहीं होगा। तो इसका आंसर जो है डूरंड कप आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि क्या होगा। यहाँ पर दो ऑप्शन मैं आपको देता हूँ, फुटबॉल या फिर टेनिस। तो आपको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में इसको राइट आंसर बताना है, फिर मैं आपको कमेंट में इसका राइट आंसर पिन कर देंगे। ठीक है, जैसे जैसे आपके कमेंट आएंगे उसके बाद हम आपको ये इसका आंसर पिन कर देंगे। तो ये आपको, आपके लिए ये क्वेश्चन है, क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको इसका क्वेश्चन जो है खुद ढूंढना पड़ेगा, मतलब इसका आंसर खुद ढूंढना पड़ेगा। अल्ट्रासोनिक तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? तो 20 किलोहर्ट्ज़ से अधिक होती है। नेक्स्ट है यहाँ पर किसकी अध्यक्षता वाले राष्ट्रीय किसान आयोग ने यह सुझाव दिया था कि कृषि फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी भारत की उत्पादन की भारतीय औसत लागत से कम से कम 50% अधिक होना चाहिए? तो ये एम एस स्वामीनाथन ने कहा था। पॉली उमरगीर पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो ये बीसीसीआई के द्वारा दिया जाता है। सुधीर अमन कप किस खेल से संबंधित है? तो सुधीर अमन जो है ये यहाँ पर बैडमिंटन से संबंधित है। तो कौन सा कप किस खेल से संबंधित है, इस तरह के क्वेश्चन यहाँ SSC GD में बार बार पूछे जाते हैं। ईसाई समुदाय द्वारा जीसस क्राइस्ट के जन्म के उत्सव के रूप में मनाया जाने वाला वार्षिक त्यौहार क्रिसमस किस तारीख को मनाया जाता है? आपको बहुत अच्छे से पता है, 25 दिसंबर को मनाया जाता है। भारतीय विद्रोह की शुरुआत 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से हुई और यह कब खत्म हुआ? तो 20 जून अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर में यह खत्म हुआ। वायसराय लॉर्ड कर्जन ने कब बंगाल का विभाजन किया था? तो 1905 ईस्वी में। कौन every vote counts the story of India's पुस्तक के लेखक है? तो ये है नवीन चावला जी। अब चलते हैं अगली शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चंस पर। तो देखिए, ऊन उद्योग में छंटाई करता कभी-कभी किस जीवाणु से संक्रमित हो जाते हैं जिसके कारण सार्टर डिजीज नामक घातक रोग हो जाता है, घातक रक्त रोग हो जाता है? तो ये है एंथ्रेक्स से। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, चाय की कॉफ़ी किस मिट्टी में उगाई जाती है? यानी कि चाय की कॉफ़ी जो है वो किस मिट्टी में उगाई जाती है? तो लेटराइट मिट्टी में। किस राज्य ने 1 दिसंबर 2020 को अरुणोदय योजना का शुभारंभ किया था? तो ये किया था असम ने। कालिदास रचित नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम शकुंतला और किस राजा की प्रेम कथा है? तो यह है दुष्यंत राजा की। औरंगजेब जहां एक लंबी लड़ाई लड़ते हुए अपने साम्राज्य के सैन्य और वित्तीय संसाधनों को अधिकांशतः खर्च कर दिया करता था, तो वो था दक्कन। नेक्स्ट है यहाँ पर हजारीद्वारी महल कहाँ पर स्थित है? तो ये है मुर्शिदाबाद के अंदर। नेक्स्ट यहाँ पर इलाहाबाद के पास कहाँ पर एक परिष्कृत जल संचयन प्रणाली थी जो कि प्राचीन काल में भी गंगा नदी के बाढ़ के पानी को नहर द्वारा निकाल देती थी? तो ये थी श्रृंगवेरपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, भारत किस वर्ष फुटबॉल के महिला एशियाई कप की मेज़बानी करेगा? तो 2022 में ही करेगा। भारत में हिम तेंदुआ यानी कि स्नो लेपर्ड जो है परियोजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो ये 2009 में की गई थी। कौन सा मोती प्राथमिक घटक है? तो यह है कैल्शियम कार्बोनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि खिलजी और तुगलक शासकों ने सैन्य कमांडरों को क्षेत्रों का गवर्नर नियुक्त किया था। इन क्षेत्रों को किस नाम से जाना जाता था? तो इन क्षेत्रों को जो है इक्ता नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि 1 नवंबर 2020 को सब्जियों के आधार मूल्य निर्धारित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा था? तो ये था केरल। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के सफ़ेद भाग के केंद्र में एक गहरे नीले रंग का अशोक चक्र सुसज्जित है। इस चक्र में कितनी तिल्लियाँ हैं? तो इस चक्र में टोटल 24 तिल्लियाँ हैं। कृष्णदेव राय जिन्होंने 1509 से लेकर पंद्रह ईस्वी तक विजयनगर पर शासन किया, किस राजवंश से संबंधित थे? तो ये थे तुलुव राजवंश से संबंधित थे। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ किससे संबंधित है? तो ये संवैधानिक संशोधन से संबंधित है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं? तो अनुच्छेद नंबर इक्यावन ए में ये प्रावधान दिए गए हैं। पुस्तक the third pillar how markets and the state leave the community behind के लेखक कौन है? तो ये है रघुराम राजन। कौन सा समाचार पत्र राजा राम मोहन द्वारा शुरू किया गया था? तो संवाद कौमुदी। देखिए बार बार ये क्वेश्चन आपसे पिछले बार वाले SSC GD में पूछा गया है। हेप्टा हेप्टाथलीट स्वप्ना बर्मन किस राज्य की मूल निवासी हैं? तो ये है पश्चिम बंगाल की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि नेक्स्ट शिफ्ट में क्या पूछा गया कि कौन सा यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे जिन्होंने प्रसिद्ध कविता हस्त बहिश्त लिखी थी? तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, तो ये थे अमीर खुसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर महासागर का उथला हिस्सा जो एक या उससे भी कम की औसत ढाल दर्शाता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है महाद्वीपीय ताक। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि किसी देश के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को क्या कहा जाता है? तो जीडीपी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर किस वर्ष में अपना ट्विटर खाता खोलने के बाद नवंबर 2020 तक भारतीय रिजर्व बैंक के अपने आधिकारिक ट्विटर पर 10 लाख यानी कि 1 मिलियन से अधिक फॉलोअर्स थे? तो जनवरी 2022 तक। किस राज्य के दो तटीय गांवों को आपदा का सामना करने के लिए उनकी समग्र तैयारियों के लिए यूनेस्को के अंतर सरकारी समुद्र विज्ञान आयोग द्वारा सुनामी के लिए तैयार घोषित किया गया था? तो ये किया गया था ओडिशा को। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कुचिपुड़ी, मणिपुरी और ओडिसी कैसी नृत्य शैली है? तो ये एक शास्त्रीय नृत्य शैली है और शास्त्रीय नृत्य के ऊपर हमारा पूरा का पूरा वीडियो बना हुआ है।
भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह बताता है कि राज्य भारत के पूरे क्षेत्र में नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा? तो ये बताता है अनुच्छेद नंबर चौवालीस। अधिकांश भारतीय घरों में सुरक्षित पेयजल प्राप्त करने के लिए कौन सी विधि का उपयोग किया जाता है? तो उबालने वाली विधि का उपयोग किया जाता है। कौन सा यहाँ पर राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष होता है? तो वो होते हैं हमारे प्रधानमंत्री। सिंधु नदी जो सिंध संधि है 1960 के अनुसार भारत सिंधु नदी प्रणाली का कितना पानी इस्तेमाल कर सकता है? तो भारत यहाँ पर इसका 20 परसेंट ट्वेंटी परसेंट जो है यहाँ पर यूज़ कर सकता है। गांधी जी ने किस वर्ष में अहमदाबाद में सूती मिल श्रमिकों को साथ लेकर एक सत्याग्रह का आयोजन किया था? तो ये किया था 1918 ईस्वी में। अब अगर आप इसका सेकंड वाला पार्ट चाहते हैं, यानी कि आप चाहते हैं कि इसको हम कंप्लीट करें, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अभी हमने नई सीरीज शुरू की है SSC GD के लिए, तो अभी हमें पता नहीं है कि हमें कितना रिस्पांस मिलेगा, कितना आप लोगों का प्यार मिलेगा। अगर आप लोगों का प्यार मिलेगा तो हम इस सीरीज़ को पूरा करेंगे और कंप्लीट जितने भी क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर के वो आपको वीडियो के थ्रू कराएंगे। हालांकि अगर आप इसका PDF लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने इसका लिंक भी दे दिया है, वहां से आप नाम मात्र के मूल्य में इसका PDF प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।